क्लास 11 के विद्यार्थियों नमस्कार। एक बार फिर हम उपस्थित हो गए हैं लेकर के कबीरदास जी का साहित्यिक परिचय या फिर जीवन परिचय कह सकते हैं। आप चाहें तो फ्लो चार्ट बना सकते हैं। फ्लो चार्ट जैसे ऊपर एक कॉलम में हेडिंग्स लिख करके जन्म स्थान, मृत्यु और शिक्षा दीक्षा, भाषा शैली, वो थोड़ा सा लिखा जाता है, उसी को फ्लो चार्ट कहते हैं। फिलहाल जैसे हम बता रहे हैं ऐसे लिखेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। ठीक है, कबीरदास जी का हिंदी काव्य खंड में पहला चैप्टर है, तो आइए हम सभी लोग इसको, इनके जीवन परिचय को, साहित्यिक परिचय को पढ़ लेते हैं। सामान्य हिंदी और साहित्यिक हिंदी दोनों वर्ग के विद्यार्थी इसको पढ़ेंगे। यूपी बोर्ड एग्जाम के लिए है कबीरदास जी का यह साहित्यिक परिचय। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक मिल जाएगी जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जीवन परिचय प्लस साहित्यिक परिचय हम इसको इसलिए बोलते हैं, साहित्यिक परिचय बोला जाता है इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर में। साहित्यिक परिचय और शायद जीवन परिचय एक सिक्के के दो पहलू हैं। बिना जीवन के कोई साहित्यिक परिचय नहीं होता, इसलिए हमेशा साहित्यिक परिचय लिखते समय जीवन परिचय का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, थोड़ा सा परिचय दिया जाता है। तो आइए हम लोग समझते हैं कबीर का जीवन परिचय। ठीक है, सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे जीवन परिचय। तो आप जानते हैं, आपने दादा नाना से कहानियां सुनी होंगी कबीरदास जी की। कबीर एक संत थे। कबीर की इज्जत जितनी साहित्य में है उससे कहीं ज्यादा संत समाज में है। संत समाज के लोग कबीर को भगवान मानते हैं, इसलिए कबीर संत समाज के भगवान हैं और संत समाज के भगवान होने के साथ साथ हिंदी साहित्य संसार के भी भगवान ही हम कह सकते हैं। संत काव्य परंपरा के महान कवि हैं, संत काव्य परंपरा के प्रवर्तक हैं, ज्ञानाश्री शाखा के प्रमुख कवियों में से सर्वश्रेष्ठ कवि कबीरदास जी का आज हम जीवन परिचय पहले पढ़ेंगे, फिर साहित्यिक परिचय पढ़ेंगे। जीवन परिचय लिखते समय आप लिखेंगे कबीरदास जी का जन्म संवत 1455। अब आप कहेंगे कि सर संवत और सन में क्या अंतर है? संवत में जब हम सत्तावन घटाते हैं तो सन निकल के आता है ईस्वी सन, और ईस्वी सन में जब हम सत्तावन जोड़ते हैं तो संवत निकल के आता है। अब अगर आप इससे सत्तावन घटा देंगे तो आपका जो सन बनेगा वो तेरह सौ अट्ठानवे बनेगा। तो आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि सर हमको तेरह सौ अट्ठानवे बताया गया, आप चौदह सौ पचपन बता रहे हैं। इसीलिए दोनों चीजें हमने यहां पर इंक्लूड कर दी हैं कि संवत चौदह सौ पचपन और सन तेरह सौ अट्ठानवे में जन्मे थे कबीरदास। जी हां, कबीरदास जी का जन्म एक संशय का विषय है, इसमें संदेह ही संदेह है। कबीरदास जी का जन्म हुआ कि कबीरदास प्रकट हुए या कबीरदास जी का अवतार हुआ, इस विषय में कोई नहीं जानता।
तो तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी की बात करें या फिर हम 1455 संवत की बात करें तो आपको जन्म पता चला कि 1455 ईस्वी में संवत में जन्म, और यानी तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में जन्म हुआ था कबीरदास जी का। ठीक है, कहां हुआ था? एक जुलाहा परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम, जो पालक पिता थे उनका नाम था नीरू और माता का नाम नीमा था। नीरू और नीमा नाम के दो व्यक्तियों ने कबीर का लालन पालन किया था, पालन पोषण किया था। ठीक है, तो उनके पिता का नाम अगर कोई पूछे, जो पालन करता होता है हम उसे पिता ही कहते हैं, तो उनके पिता का नाम नीरू और माता का नाम नीमा। नीरू और नीमा नाम के दो जुलाहे दंपतियों ने इनका पालन पोषण किया था। उनके पिता का नाम समझ गए आप, माता का नाम याद हो गया। कुछ विद्वानों का यह भी मत है कि कबीर किसी विधवा ब्राह्मणी के पुत्र थे, जिसने जिसने लोक लज्जा के भय से जन्म देते ही इन्हें त्याग दिया था। यानी ये कहावत, ये किंवदंती चली आ रही है कि कबीरदास जी का जन्म एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था। लोकलाज यानी समाज में बेइज्जती की वजह से उस विधवा ब्राह्मणी ने परित्याग कर दिया था कबीर का। कबीर को सरोवर के किनारे डाल आई थी और कबीर को नीरू और नीमा नाम के दो जुलाहे दंपतियों ने पाला था, उठा के लाए थे। ये भी चलन में है। तो नीरू एवं नीमा को ये कहीं पड़े हुए मिले और उन्होंने इनका पालन पोषण किया। ठीक है, कबीर के गुरु, अब कबीरदास जी से समझिएगी, कबीर के गुरु, अब यहां पर गुरु की बात करी, माता पिता का नाम आप जान गए, अब गुरु का नाम समझो। प्रसिद्ध संत स्वामी रामानंद थे। ठीक है, इनकी पत्नी का नाम लोई था। अब कबीर के पत्नी का नाम क्या था? लोई था। और इनकी दो संतानें भी बताई जाती हैं, पुत्र का नाम कमाल था और पुत्री का नाम था कमाली। कमाल और कमाली नाम के दो पुत्र और पुत्री थी। ठीक है, कमाल पुत्र था और कमाली पुत्री थी और लोई नाम की इनकी पत्नी थी। यह भी बात समझ में आई। पुत्री का नाम कमाली और पुत्र का नाम कमाल, पत्नी का नाम लोई, माता का नाम नीमा और पिता का नाम नीरू था। अधिकांश विद्वानों के अनुसार कबीर 1575 विक्रमी संवत सन 1518 ईस्वी में मगहर में स्वर्गवासी हो गए। तो मगहर कबीर का जन्म समाज ऐसे समय में होता है जब कबीर के चारों ओर बाह्य अंध बाह्य आडंबर का चलन था।
अज्ञान अंधकार ने घेर रखा था, अंधविश्वास पूरी समाज में पूरी तरह से फैला हुआ था। अंधविश्वास ने, बाह्य आडंबरों ने समाज को जकड़ रखा था, लोगों को अंधविश्वास सताए हुए था। तो कबीर उस समय पैदा होकर के जगाते हैं। क्या कहते हैं, क्या कहते थे कि कांकर पाथर जोरी के, सॉरी कांकर पाथर, अच्छा ठीक है, वो ये था कि कांकर पाथर जोरी के, मुझे याद नहीं आ रहा, कांकर पाथर जोरी के मस्जिद लई बनाए, ताचढ़ मुल्ला बांग दे क्या बहरा हुआ खुदाए। तो ये एक अंधविश्वास का खंडन करते थे। साथ में ये भी कहते थे कि पाथर पूजे हरि मिले तो मैं पूजो पहाड़, ताते यह चाकी भली पी सिखाए संसार। कबीर केवल एक को नहीं फटकारते थे, कबीर हिंदू को फटकारते थे तो कबीर मुस्लिम को फटकारते थे। वो कहते हैं, वो अगर किसी मौलाना को कुछ कहते थे तो किसी हिंदू हिंदू को भी कहते थे। वो वो जाति विरोधी नहीं थे, वो धर्म विरोधी नहीं थे, वो विरोधी थे तो सिर्फ पाखंड और बाह्य आडंबर के विरोधी थे, बाह्य आडंबर और अंधविश्वास के विरोधी थे। तो उन्होंने हिंदू और मुसलमान दोनों को फटकारा कबीरदास जी ने, दोनों कहा कि इन दोनों राह न पाई, इन दोनों ने राह नहीं पाई, ठीक है, कि राम नाम का मर्म है आना, तो राम नाम का मर्म कोई नहीं जान पाए। हिंदू कहें मोहि राम पियारा, तुर्क कहें रहीमाना, और लरी लरी के दो मुए मरम न काहू जाना। हिंदू कहता है मुझे राम प्यारा है, मुस्लिम कहता मुझे रहीम रहीम प्यारा है। दोनों आपस में लड़ गए, आपस में पड़ी हुई गीता और कुरान, एक टेबल पे गीता और कुरान पड़ी होती हैं, कभी लड़ाई नहीं करती। तो हम लोग इंसान हैं, क्यों ये भूल जाते हैं कि हम लोग इंसान हैं? तो हम लोग क्यों लड़ते हैं? कि हिंदू कहता है कि मुझे राम प्यारा है, मुस्लिम कहता है मुझे रहीम प्यारा है, दोनों आपस में लड़ जाते हैं, लेकिन दोनों ही इस ईश्वर की महिमा को, इस मर्म को नहीं जान पाते हैं। तो कबीरदास जी ने दोनों को फटकारा। इसमें कबीरदास जी का बहुत विरोध हुआ उस समय, बहुत ज़्यादा, लेकिन कबीरदास में इतनी ताकत, इतनी शक्ति थी कि ना तो उनका हिंदू कुछ बिगाड़ पाए, ना मुस्लिम कुछ बिगाड़ पाए। तो कबीर कबीर एक मनुष्य के रूप में जन्म लेते हैं। कबीर स्वयं को एक मनुष्य बताते हैं। वे हिंदू भी हैं, वे मुस्लिम भी हैं, वे केवल ना हिंदू हैं ना मुसलमान हैं, वो केवल एक इंसान थे कबीरदास जी, इतना समझ लीजिए। तो कबीरदास जी का जन्म सन चौदह सौ संवत चौदह सौ पचपन में और मृत्यु मृत्यु पंद्रह सौ पचहत्तर में हुई थी, ठीक है। यानी कुल मिला के 120 वर्षों का जीवन रहा कबीर का। लोगों का विरोध किया, तमाम बातें कहीं, लेकिन इनका कोई बाल बांका नहीं कर पाया। तो इतना सा आपको साहित्यिक परिचय, जीवन परिचय लिख देना है। और मगहर में इसलिए स्वर्गवासी हुए थे कि एक अंधविश्वास चल रहा था कि जो मगहर में मरेगा वो कभी स्वर्ग में नहीं जाएगा, वो हमेशा नरक में जाएगा, और काशी में मरने वाला हमेशा स्वर्ग को जाता है। इस, इस अंधविश्वास का खंडन करने के लिए कबीरदास मगहर में प्राण त्यागने गए थे। और देखिए साहित्यिक परिचय हेडिंग डालेंगे और साहित्यिक परिचय में आप क्या लिखेंगे कि कबीर पढ़े लिखे नहीं थे। उन्होंने स्वयं ही कहा कि मसिका गद छूयो नहीं, कलम गयो नहीं हाथ। मसी अर्थात स्याही, स्याही और कागज हमने नहीं छुआ, हमने हाथों में कलम नहीं गही। ठीक है, उन्होंने स्वयं कहा, स्वयं अपनी रचनाओं को लिखा है। इसके पश्चात उन्होंने स्वयं अपनी रचनाओं को नहीं लिखा है, यहां पर नहीं लिखा है, ये लिख दीजिए। उन्होंने रचनाएं कहीं नहीं की हैं, उन्होंने केवल जबानी बोला। रचनाओं का संकलन तो उसका शिष्य धर्मदास करता था। धर्मदास कबीर के शिष्य थे जो रचनाओं का संकलन किया करते थे। उन्होंने स्वयं अपनी रचनाओं को गाया है, लिखा नहीं है। ठीक है, इसके पश्चात ये लाइन बढ़ा लेना। इसके पश्चात भी उनकी वाणियों के संग्रह रूप में रचित कई ग्रंथों का उल्लेख मिलता है। कहा यहां पर नहीं लिख देना, ठीक है। इन ग्रंथों में अगाध मंगल, अनुराग सागर, अमर मूल, अक्षरखंड की रमैनी और साथ में अक्षरखंड की रमैनी, यहां से थोड़ा सा रचना इनकी समझ लो। वैसे तो एक प्रमुख रचना इनकी है बीजक, जिसमें साखी सबद सबद और रमैनी आता है, लेकिन यहां पर अगाध मंगल, अनुराग सागर, अमरमूल, अक्षरखंड की रमैनी और अक्षर भेद की रमैनी, उग्र गीता, कबीर की वाणी, कबीर कबीर गोरख गोष्ठी, कबीर गोरख की गोष्ठी, कबीर की साखी, बीजक, ब्रह्म निरूपण, मोहम्मद बोध, रेख्ता विचारमाला, विवेक सागर, शब्दावली, हंस, मुक्तावली, ज्ञान सागर आदि प्रमुख हैं। अभी तक यह निश्चित नहीं किया जा सका है कि ये ग्रंथ कबीर द्वारा ही लिखे गए हैं या फिर नहीं, या कबीर द्वारा ही इन ग्रंथों का निर्माण हुआ है, या कबीर की वाणी है अथवा नहीं, अभी तक ये सिद्ध नहीं हो पाया। आप केवल रचनाओं में ये लिखेंगे, इस तरह आप लिख देंगे कि वैसे तो कबीरदास जी की बहुत सारी रचनाओं का उल्लेख मिलता है, परंतु ये अभी तक प्रामाणिक नहीं हो पाया है, प्रमाण इसका नहीं मिल पाया है कि कि सचमुच ही वास्तव में ये कबीर की रचनाएं हैं अथवा नहीं है, यानी ये सब निबिड़ अंधकार में छिपा हुआ है।
तो अब आप इतना लिखेंगे तो आप आगे आगे लिखें, आगे बढ़ेंगे तो यहां पर आप थोड़ा सा और परिचय देंगे कि कबीर रहस्यवादी, समाज सुधारक, पाखंड के आलोचक, मानवतावादी और समानतावादी कवि थे। इनके काव्य में दो प्रवृत्तियां मिलती हैं। एक में गुरु एवं प्रभु भक्ति, विश्वास, धैर्य, दया, विचार, क्षमा, संतोष आदि विषयों पर रचनात्मक अभिव्यक्ति तथा दूसरी में धर्म पाखंड, सामाजिक कुरीतियों आदि के विरुद्ध आलोचनात्मक अभिव्यक्ति देखने को मिलती है। यानी आप लिखेंगे कि कबीरदास जी की दो प्रकार की रचनाएं मिलती हैं, एक में गुरु की महत्ता का वर्णन होता है तो दूसरी में अंधविश्वास और बाह्य आडंबरों का खंडन होता है। ठीक है, कबीर कहते थे पूजा, व्रत, नेम ये सब बेकार है। कबीर कहते थे कि मूर्ति पूजा मत करो, पत्थरों को मत पूजो। ठीक है, इसीलिए वो कहते थे कि पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, ताते यह चाकी भली पी सिखाए संसार। कि अगर पत्थर पूजने से ईश्वर मिलता। इसी तरह एक उर्दू के शायर ने कहा कि काबा नसी मिले तो कहें उससे दर्द दिल, काबे के ईंट पत्थर चूने से क्या कहें। जो काबे में कैद है अगर वो मुझे मिल जाए तो उससे अपने दर्द दिल का दर्द कह दें। काबे के ईंट पत्थर और चूने से हम क्या कह सकते हैं। यही कबीरदास जी कहते हैं कि पाथर पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, ताते यह चाकी भली पी सिखाए संसार। तो सच यही बात है। तो आप लिखेंगे कबीर की दो प्रकार की रचनाएं मिलती हैं। एक रचना, एक वह रचनाएं जिनमें गुरु की महत्ता का वर्णन है, अज्ञान रूपी अंधकार को खत्म करने की बात कही गई है, और एक वे रचनाएं जिसमें कबीर ने बाह्य आडंबर और और अंधविश्वासों का विरोध और खंडन किया है। ठीक है, दर्शकों इतना लिखेंगे आप। ठीक है, और फिर आगे चलेंगे तो इनकी कृतियां, हेडिंग डाल लेंगे कृतियां, शॉर्टकट में लिखने की कोशिश करना है। हेडिंग डालेंगे कृतियां। कृतियों में आप क्या लिखेंगे कि कबीर की वाणियों का संग्रह बीजक है। बीजक के नाम से प्रसिद्ध है, जिसका संकलन इनके शिष्य धर्मदास ने किया था, जिसके तीन भाग हैं। तीन भाग हैं, साखी, शब्द, रमैनी। बीजक एकमात्र ग्रंथ है कबीरदास का जो प्रामाणिक है, जिसके प्रमाण मिलते हैं। तो बीजक का संकलन किसने किया था? धर्मदास ने किया था। धर्मदास कौन थे? शिष्य थे, बाद में कबीर के उत्तराधिकारी कोई बने थे तो वह धर्मदास बने थे। ठीक है, तो साखी कबीर की शिक्षा और उनके सिद्धांतों का निरूपण अधिकांशतः साखी में हुआ है। इसमें दोहा छंद का प्रयोग हुआ है। कबीरदास जी के दोहों को क्या कहा जाता है, यह सामान्यतः प्रश्न बनता है। तो कबीरदास जी के दोहों को साखी कहा जाता है। साखी, शब्द, रमैनी, तीन चीजें बीजक में संकलित हैं। फिर आता है बात शब्द। ये शब्द क्या है? शब्द इसमें कबीर के गेय पदों का संग्रह है। गेय पद होने के कारण इनमें संगीतात्मकता पूर्ण रूप से विद्यमान है। इन पदों में कबीर के अलौकिक प्रेम और अनुराग की अभिव्यक्ति होती है। जैसे हम आपको एक शब्द सुना देते हैं।
क्या शब्द है? साखी शब्द और रमैनी। शब्द क्या है? शब्द में पद है, पद हैं कबीरदास जी के, जैसे सूरदास के पद हैं, से कबीर के पद हैं शब्द में, ठीक है। अब आपके ही बुक में है, काहेरी नलिनी तू कुम्हिल्यानी, तेरे ही नाली सरोवर पानी, जल में उत्पत्ति जल में बास, जल में नलिनी तोर निवास, ना तलि तपति न ऊपर आग, तोर हेतु कहु कासन लाग। तो ये पद है। संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, ब्रह्म की टाटी सब उड़ानी, माया रहे न बांधी रे। संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, शब्द है, ठीक है, पद हैं ये कबीरदास जी के। कबीरा यहु संसार है जैसे सेमल फूल, दिन दस के व्यवहार में आप हैं आप न भूल। ये साखी है। रमैनी रामायण, रामायण छंद, मतलब रमैनी में रामायण वाला सिस्टम है, पूरा रामायण कह दी गई है रमैनी, इसीलिए उसका नाम रामायणी यानी रमैनी कह दिया गया है, ठीक है। और पदों में जैसे कि आ, उसमें यह संसार कागद की पुड़िया, बूंद परे घुल जाना है, भैया रमी चलो देसवा बिराना है, ये भी कबीर के हैं। कबीर के भजन अक्सर आपको संत समाज में बाबा साधुओं के संगति में सुनने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पर आप समझ गए साखी क्या है, शब्द क्या है और रमैनी, ठीक है। रमैनी देखिए, इसमें कबीर की रहस्यवादी और दार्शनिक विचार व्यक्त हुए हैं। इनकी रचनाएं चौपाई छंद में, रामायणी की रामायण की तरह है, रामायण की तरह है रमैनी, रामायण नहीं है, चौपाई छंद में इसकी रचना हुई है। तो ये पीडीएफ आप जो है डाउनलोड कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक से। तो आपको बात समझ में आई है। अब आपको फ्लो चार्ट कैसे बनाना है, शुरू में फ्लो चार्ट बनाने का हम आपको नियम बता देते हैं। फ्लो चार्ट कैसे बनाएंगे, फ्लो चार्ट आपको हेडिंग नहीं डालनी, लेकिन फ्लो चार्ट ऐसे बना लेंगे आप, ठीक है। फ्लो चार्ट ऐसे बनाते हैं जीवन परिचय लिखने से पहले यहां डाल देंगे जन्म, फिर जन्म स्थान, ठीक है, शिक्षा दीक्षा डाल सकते हैं, या जन्म स्थान या प्रमुख कृतियां डाल सकते हैं, या माता पिता डाल सकते हैं, माता पिता, ठीक है, माता पिता और मृत्यु डाल सकते हैं, कृतियां डाल सकते हैं, कृतियां, भाषा शैली, ठीक। इस प्रकार आप यहाँ पर चीजें डिटेल में दे देंगे तो यही फ्लो चार्ट कहलाता है। इसके बाद आप साहित्यिक परिचय, जीवन परिचय लिखेंगे जैसा हमने बताया है। तो कैसा लगा आज का सेशन, एक बार शेयर कर दीजिएगा। हर शाम छह बजे लाइव क्लास हमारी क्लास 11 की होती है, तो शाम छह बजे अवश्य जुड़िएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं हम कबीरदास जी के काव्य को लेकर के, व्याख्या को लेकर के, और फिर उसके बाद गद्यांश पद्यांश आधारित प्रश्नोत्तर को लेकर। शुक्रिया।